Hello friends, welcome to our channel. Friends, बात करेंगे deled 2019 बैच समस्त प्रशिक्षुओं से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कुछ अहम बातें। जी हाँ फ्रेंड्स, बात की जाएगी थर्ड सेमेस्टर प्रमोट और परीक्षा को लेकर कॉलेज की तरफ से क्या इन्फॉर्मेशन दी जा रही है और आपको क्या करना होगा। साथ ही फ्रेंड्स, आज जो है फर्स्ट सेमेस्टर परिणाम रिजल्ट डिक्लेयर्ड हो गया है, लेकिन बैक प्रशिक्षुओं का यहाँ रिजल्ट जो है शो नहीं हो रहा है, तो क्या प्रक्रिया रहेगी और क्यों। और फ्रेंड्स, एक और खबर, पीएनपी की वजह से कहीं ना कहीं आज जो भी लाभार्थी थे, ठीक है, वो वंचित रह गए। क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में बहुत ही सेपरेट तरीके से जानेंगे, ठीक है। उससे पहले फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हम यहाँ फर्स्ट सेमेस्टर बैक प्रशिक्षुओं के रिजल्ट की बात करें, जैसे कि आपका थर्ड सेमेस्टर का भी रिजल्ट डिक्लेयर्ड हो गया है और आज आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर है उसका भी रिजल्ट डिक्लेयर्ड कर दिया गया। लेकिन फ्रेंड्स, बैक प्रशिक्षु का जो रिजल्ट है वो शो नहीं हो रहा है। जिनका बैक लगा है उनका तो मतलब हो ही नहीं रहा, लेकिन जिन्होंने सेकेंड सेमेस्टर अपना क्लियर कर लिया है उनका भी यहाँ रिजल्ट शो नहीं हो रहा है। जबकि अगर देखा जाए तो फ्रेंड्स, आप सभी का रिजल्ट शो होना चाहिए था। तो क्या अब आपके मन में ये हो रहा है कि हम प्रमो मतलब जो हमने एग्ज़ाम दिए हैं तो क्या वो अभी तक अपडेट नहीं हुआ है या फिर क्या प्रक्रियाएं रही हैं? तो बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं फ्रेंड्स। अगर आप बैक पेपर दिए हैं और आप उत्तीर्ण हो चुके हैं तो आपने देखा ही होगा पीएनपी ने जल्दी जल्दी में जो रिजल्ट है वो जारी किए हैं। और फ्रेंड, जो आपका रिजल्ट है वो कुछ दिनों में अपडेट होके आ जाएगा, ठीक है। तो बाकी आप इसको लेकर बिल्कुल भी परेशान मत होइए। और जिनका अभी रिजल्ट शो नहीं हो रहा है, जैसे कि मतलब जिनका अभी भी बैक है, दोबारा से बैक लग बैक लग चुका है, तो फ्रेंड्स आप जब तक बैक अपना क्लियर नहीं करेंगे तब तक आपका फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट शो नहीं होगा। और जो भी प्रशिक्षु सेकेंड सेमेस्टर उत्तीर्ण कर चुके हैं तो फ्रेंड्स आप सभी का रिजल्ट आप सभी को देखने को मिलेगा। आप सभी इसको लेकर बिल्कुल भी परेशान मत होइए, ठीक है। वहीं अगर फ्रेंड्स बात की जाए आपकी थर्ड सेमेस्टर परीक्षा फॉर्म को लेकर, तो जैसे कि ऑफिशियली ये कहा गया है कि 10 से लेकर 17 जनवरी तक आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप कर दीजिए, ठीक है, वो चाहे सेकेंड हो, थर्ड हो या फिर फोर्थ हो। लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले आप सभी से एक बात कही गई थी कि आप सभी अपने कॉलेज में जो है पंद्रह से पहले, है ना, पंद्रह के बाद ही आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करिएगा, क्योंकि सत्रह तक डेट रखा गया है। क्योंकि फ्रेंड्स एस के तरफ से कुछ साइन मिले हैं आपके प्रमोट को लेकर, उनका कहना है कि हम पीएनपी सचिव जी से बात करेंगे कि आपकी बात जो है जायज़ है, जो कि आप सभी को प्रीवियस वीडियो में बहुत ही डिटेल्स में बताया गया था।
तो बस अभी देखिए, अभी भी हम कहेंगे आपको बस इतना करना है कि 15 जनवरी तक भले ही आपके कॉलेज से कितना हो फ़ोन आए, आपको फॉर्म फिलअप नहीं करना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ एक और दिक्कत आने लगी है। आप सभी के बहुत सारे कमेंट्स ये आ रहे थे कि हमारे कॉलेज वाले तो बोल रहे हैं कि ओनली पंद्रह तक ही फॉर्म फिलअप किए जा रहे हैं, अब हम इस स्थिति में क्या करें। तो अगर मान लीजिए बाय the way promote नहीं होता है तो फिर हमारा परीक्षा फॉर्म तो भरेंगे ही नहीं, तो फिर इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए आपके कॉलेज वाले जो है मतलब पहले डेट बताते हैं कि जल्दी से जल्दी प्रशिक्षु फॉर्म फिलअप कर लें। बाकी आप सभी को ऑफिशियल जब पता है कि 10 से 17 तक फॉर्म फिलअप किए जा रहे हैं तो बिल्कुल भी आप सभी को डरने की बात नहीं है। जब कहा जा रहा है आप सभी से कि 15 के बाद ही आप सभी फॉर्म फिलअप करिएगा, तो फ्रेंड्स बिल्कुल आप इसे फॉलो करें। और साथ ही आप सभी जो भी जिस भी सब्जेक्ट में बैक लगा है थर्ड सेमेस्टर की भी तैयारी अच्छे से करें, क्योंकि अब पता नहीं पीएनपी ने तो साफ-साफ मना कर दिया है। बाकी उम्मीद दिख रहा है, अब ये उम्मीद जो है सक्सेस होगा या फिर अनसक्सेसफुल, अब तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन अभी आपको जो भी करना है आप ज़रूर इसमें साथ दीजिए और अपने दोस्त फ्रेंड्स को भी कहिए कि 15 जनवरी तक परीक्षा फॉर्म ना भरें, ठीक है। और फ्रेंड्स साथ ही एक और कमेंट्स आ रहा था, उसके बारे में भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। शिवानी गुप्ता जी का कमेंट्स था कि मैम मेरे कॉलेज वाले कह रहे थे कि अगर फोर्थ सेमेस्टर में बैक लग गया हो तो थर्ड का पेपर देना होगा। तो नहीं, देखिए शिवानी जी, आप सभी अगर मान लीजिए आपका एक या फिर दो या फिर आप तीन सब्जेक्ट भी कह सकते हैं, अगर आपका बैक लग चुका है तो आप सभी को ओनली फोर्थ सेमेस्टर का पेपर देना होगा। उसी बेस पे आप सभी थर्ड सेमेस्टर में प्रमोट हो जाओगे। यानी कि अगर आपका किसी एक या फिर दो सब्जेक्ट में बैक लगा है तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, बस आप उसी सब्जेक्ट की तैयारी करिए और अपना पेपर दीजिए। आप थर्ड, जो आपका थर्ड सेमेस्टर है उसमें आप प्रमोट माने जाएंगे। साथ ही मान लीजिए अगर आपका तीन या फिर तीन से ज़्यादा बैक है तो आप फोर्थ सेमेस्टर के सारे सब्जेक्ट की तैयारी करिए और पास करिए, क्लियर करिए, आप उसके बेस पे थर्ड सेमेस्टर प्रमोट हो जाएंगी। इसको लेकर आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स एक और सवाल आ रहा था, जैसे कि आजकल देख रहे होंगे कि यूपी जो आपका लगभग एक करोड़ युवाओं का जो टारगेट रखा गया है युवाओं को सशक्तिकरण हेतु फ्री टैबलेट स्मार्टफोन दिए जाने की बात, तो कहीं ना कहीं आप देख रहे होंगे यूजी पीजी सभी शामिल हैं इसमें, लेकिन डीएलएड के छात्र इसमें शामिल नहीं है। अभी तक डीएलएड के छात्रों को जो है आ, एक भी फ़ोन वितरण या फिर टैबलेट फ़ोन नहीं दिया गया। डिप्लोमा वाला बोला गया था, लेकिन उसमें ओनली जो भी तकनीकी वाले छात्र हैं उनको प्रोवाइड किया गया। और ये जो आर्टिकल है, आप देखिए बहुत सारे डीएलएड के छात्र हैं जो पूछते रहते हैं हमें टैबलेट या फिर स्मार्टफोन क्यों नहीं दिया गया, हम भी छात्र हैं बिल्कुल, लेकिन इसकी जिम्मेदारी जो है पीएनपी की होती है कि आप भी अपने डाइट या फिर प्राइवेट कॉलेज में इंफॉर्मेशन दें ताकि जो आपका डीजी पोर्टल है उस पर नाम आ सके। तो इसके संबंध में नवभारत टाइम्स का एक आर्टिकल आया था जो कि फ्रेंड्स दो तीन दो तीन दिन पुराना आप कह सकते हैं, लेकिन जब आपके कमेंट्स आए, क्योंकि इस आप रिसेंटली देख रहे होंगे लगभग सबकी लिस्ट आ रही है, लेकिन डीएलएड छात्रों को नहीं मिल रहा है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ हेडलाइन देखिए पहले कि एक लाख डीएलएड प्रशिक्षु टैबलेट स्मार्टफोन की रेस में नहीं। जी हाँ फ्रेंड्स, एक लाख, क्योंकि चलिए मानते हैं कि जिनका रिजल्ट आ चुका है उनका नहीं मिलेगा, लेकिन जो अभी रिसेंटली हैं कम से कम उनका तो दिया जा सकता था। लेकिन पीएनपी सचिव जी ने इस पर बिल्कुल भी ध्यान ध्यान नहीं दिया और ये लोग जो है अब आप उनकी गलती आप सभी को भी भुगतना पड़ा और इसका लाभ आप सभी को नहीं मिल सका। ना स्कॉलरशिप के बारे में ये कुछ सोचते हैं और ना ही और कोई लाभ भी मिल रहा है तो इसमें क्यों नहीं है। तो इसमें देख सकते हैं डीएलएड प्रशिक्षु स्मार्टफोन की रेस में नहीं, और जो आपकी डीजी शक्ति पोर्टल है, ठीक है, उस पर नहीं भरा गया था डेटा। परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से कॉलेजों को नहीं दी गई थी निर्देश। तो इसमें संस्थानों की भी गलती नहीं है, ये सिर्फ गलती जो है परीक्षा नियामक प्राधिकारी की तरफ से की गई है। संस्थानों को निर्देश नहीं दिए गए कि डीजी शक्ति पोर्टल पर जो है जो डाटा है वो फिट किया जाए ताकि छात्रों का जो लिस्ट है, नेम है, वो आ सके। तो इस वजह से जो भी डीएलएड के छात्र हैं उनको ना ही टैबलेट मिला ना ही स्मार्टफोन मिला। तो बाकी अब आप खुद समझदार हैं, समझ जाइए। ये लोग एक दूसरे में S C R T, P N P, S C R T, P N P और इनको निलंबित करना है, इनको बैठाना है कुर्सी पर, भले ही कुर्सी का कोई महत्व हो या फिर ना हो। तो ये सब चल रहा है और यहाँ पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है इसके बारे में, ठीक है। और यही सब आर्टिकल में बताया गया है कि इसमें पीएनपी की गलती है, जिसमें साफ-साफ कहा गया था कि डिप्लोमा वालों को भी दिया जाएगा, लेकिन इसमें कोई भी एक्शन नहीं दिखा पीएनपी की तरफ से, इस वजह से आप सभी का इसमें नेम नहीं आया है, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स आगे कोई भी अपडेट आता है तो आप सभी को इस चैनल पे कोशिश की जाएगी कि सबसे पहले एंड सबसे सटीक दी जाए। अभी आपके मन में कोई कमेंट्स है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो आपसे एक लाइक की उम्मीद करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब।